नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम होम थिएटर किट के बारे में बात करेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे पास जो होम थिएटर का एक किट है ये 2.1 है, ठीक है। अब जैसे कि इसका बॉक्स भी देख सकते हैं, इसके ऊपर लिखा हुआ है 2.1 विथ 7805 और यहाँ किट के ऊपर भी आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ 2.1 होम थिएटर किट। अब दोस्तों मार्केट से किट हम खरीदते हैं तो एक चीज़ का आपको ज़रूर ध्यान देना होगा। क्या ध्यान देना है, जिससे कि यहाँ इसके ऊपर जो आईसी लगा होता है, आपका अगर चवालीस चालीस किट भी खरीदते हैं या आप होम थिएटर किट खरीदते हैं तो जो आईसी लगा है ये जब चलता है तो गर्म होता है। जो भी ऑडियो एम्पलीफायर में आईसी लगा होगा जब चलता है तो वो हीट होता है। तो जब हीट होने के कारण अगर आपका यहाँ हीट सिंक हल्का हो तो आईसी आपका जल्दी से गर्म होकर ख़राब हो जाएगा। तो आपको ध्यान ये देना है जब भी आप नया किट खरीदें तो उस किट के अंदर हीट सिंक आपका थोड़ा हैवी होना चाहिए, यानी यानी वज़नदार होना चाहिए। वज़नदार होने से ये होगा आपका आईसी कम हीट होगा, क्योंकि जितना वज़न होगा उतना हीट की मतलब ठंडा करने में वो क्षमता उसकी ज़्यादा होगी। अब इसकी बात करेंगे, जो पहले हमको किट मिलते थे उसके साथ एक मैनुअल गाइड मिलता था जिस पे वायरिंग का टोटल मतलब खाका तैयार रहता था, बस उसी को देख के हमें वायरिंग करना होता था। लेकिन अभी जो किट आ रहे हैं उसके साथ हमें मैनुअल गाइड नहीं मिलता है, तो हमें दिमाग लगाना पड़ता है कौन सा वायर कहाँ का है। तो अभी देखिए सबसे पहला आपको क्या है, सप्लाई जोड़ने का। तो जो कोई भी सप्लाई जोड़ने का सबसे पहला काम होता है, उसके बाद ही कोई सेक्शन हम देखेंगे। तो यहाँ जो सप्लाई होता है इस होम थिएटर में, ये आपको लगता है बारह जीरो बारह दो एम्पियर का ट्रांसफार्मर। तो जब बारह जीरो बारह ट्रांसफार्मर लेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये जो हमारा पिन है इस पे आपको यहाँ बारह जीरो बारह लिखा हुआ मिलेगा, ठीक है। तो आपको वहाँ बस इसके कलर जो बीच वाला वायर होगा बीच में, दोनों साइड वाला साइड में आपको जोड़ देना है। इसके बाद आपका होता है एक जो आपका मेन बेस के लिए स्पीकर लगा होता है, मेन बेस वाला स्पीकर का, उसका कनेक्शन हमें देखना पड़ता है। तो उसका कनेक्शन देखने के लिए देखिए जो आपका यहाँ दोनों सॉकेट एक पास हो, ठीक है, दोनों दो सॉकेट एक पास हो और वहाँ आपका बूफर लिखा है, किसी किसी किट में नहीं लिखा हो सकता है क्योंकि अगर मार्किंग नहीं होगा तो आप थोड़ा दिक्कत होगा। तो वहाँ आपको दो सॉकेट एक साथ नज़र आएंगे, एक यहाँ स्पीकर का होता है और दूसरा यहाँ वॉल्यूम का होता है। तो जहाँ वॉल्यूम का अगर मार्किंग है उस पर तो आपको बेस नज़र, देखिए यहाँ बेस लिखा हुआ आएगा। तो यहाँ आपका ये स्पीकर का वायर हो जाएगा। दो वायर यहाँ आप जैक लगा लीजिए या आप इधर से उल्टा यहाँ से दो वायर जोड़ लीजिए, ये स्पीकर पे चला गया। इस वायर को आप देखेंगे तो एक सप्लाई यहाँ से आपका सीधा इस आईसी पे जो आपका बीस तीस आईसी लगा हुआ उसके इस पिन पे आ रहा है। तो यहाँ से आपका स्पीकर हो गया। इसके बाद जो ये वाला आपका ये कॉलम है, सॉकेट है, यहाँ से आप बेस के लिए जो भी वॉल्यूम यूज करते हैं उस वॉल्यूम कंट्रोल पे आपको इन तीनों पे इस तरह से जोड़ देना है। ये हो गया हमारे बेस का वॉल्यूम और स्पीकर का कनेक्शन। इसके बाद आपको एक चीज़ और यहाँ जोड़ना पड़ता है, वो जो जो छोटा-छोटा स्पीकर आप बाहर लगा के बजाते हैं वो कहाँ जुड़ेगा। तो उसके लिए भी अगर ऐसे आपको नहीं समझ में आता है तो आईसी का आप पिन पकड़ लेंगे। जैसे यहाँ आपका आईसी देखिए यहाँ से लग के गया, आपका बूफर वाले स्पीकर पे चला गया, तो ठीक इसी तरह से यहाँ से भी आप देखेंगे तो इन दोनों आईसी पे, ठीक है, इन दोनों आईसी पे आपका देखिए यहाँ से ऐसे कनेक्शन होके सीधा यहाँ आ गया और यहाँ से एक रेजिस्टेंस लग के यहाँ जो पीछे सॉकेट लगा हुआ है ये थ्री पिन का, ठीक है, थ्री पिन का जो सॉकेट लगा हुआ यहाँ पे आपका दोनों चैनल का लेफ्ट और राइट का यहाँ पे आपको स्पीकर जोड़ना है। अब जो बीच वाला देखिए, एक जैसे एक स्पीकर आपको जोड़ना है तो एक साइड वाला जोड़ेंगे और बीच वाला जोड़ेंगे, ठीक है, तो ये आपका एक स्पीकर हो गया। दूसरे स्पीकर को जोड़ना है तो एक साइड का ये वाला और ये बीच वाला, यानी बीच वाला कॉमन हो गया और दोनों साइड का आपका लेफ्ट राइट हो गया। ये दोनों स्पीकर बाहर स्पीकर बजाने के लिए यहाँ से आपको जोड़ना होता है। अब एक चीज़ यहाँ और होता है, क्या, जो आपको पैनल चलाना है तो पैनल चलाने के लिए आपको पाँच वोल्ट सप्लाई की ज़रूरत पड़ती है। जबकि ये हमारा जो सर्किट है यहाँ जब बारह जीरो बारह हम लगाते हैं तो यहाँ दो सप्लाई बनती है, एक बारह वोल्ट बनती है और दूसरा चौबीस वोल्ट बनती है, ठीक है। तो यहाँ देखिए बारह वोल्ट से यहाँ सीधा आपको एक देखिए अठहत्तर जीरो पाँच लगा हुआ नज़र आएगा। तो अठहत्तर जीरो पाँच के सटे आपको एक सॉकेट मिल सकता है या कोई पॉइंट मिल सकता है जहां आपको पाँच वोल्ट की सप्लाई मिलेगी। जैसा कि आप जानते हैं जो अठहत्तर जीरो पाँच जो होता है ये बारह वोल्ट को सीधे पाँच वोल्ट पे रेगुलेट करके आपको आउट कर देती है। तो इसका जो तीन नंबर पिन होता है वो आपका होता है आउटपुट, यानी पाँच वोल्ट यहाँ से सप्लाई मिलेगा। और आप देख सकते हैं यहाँ पे सॉकेट हमको लगा हुआ नज़र आएगा। यहाँ आया, यहाँ से एक रेजिस्टेंस लगा के यहाँ पे आपको पाँच वोल्ट का सॉकेट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो ये हमारा पाँच वोल्ट का सप्लाई हो गया। अब यहाँ पे जो आपका इस तरह का जो पैनल होता है, यहाँ पाँच वोल्ट सप्लाई दिया जाता है, ये सीधा आप जैक से प्लस माइनस को देख के आपको इस पे जोड़ देना, तो आपका ये सप्लाई मतलब वो आपका कार्ड जो है वो ऑन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ एक सॉकेट और आपको देखने को मिलेगा जो कि यहाँ पे ये बीच में ये होता है आपका वॉल्यूम, जो वॉल्यूम जिसे आप आवाज़ को कम या ज़्यादा करेंगे। यहाँ से भी कम ज़्यादा होता है, लेकिन केवल बेस कम या ज़्यादा होता है। लेकिन इस सॉकेट में जो हमारा कनेक्शन होता है वो वॉल्यूम का होता है। सिक्स पिन का वॉल्यूम आपको लगाना पड़ता है। तो सिक्स पिन का वॉल्यूम लगाने पे आपका जो आवाज़ कम या ज़्यादा होता है। यही इतने सारे कनेक्शन होते हैं इस सर्किट में। दोस्तों अभी मैंने एक बात बताया है कि आप कहाँ कहाँ कैसे किसको जोड़ सकते हैं। बाकी मैं प्रैक्टिकल करके अगला मतलब कोई वीडियो बनाऊंगा जिसमें टोटल वायरिंग करके आपको दिखाऊंगा कैसे होम थिएटर का पूरा वायरिंग किया जाता है। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।